तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे ZOMATO LTD के बारे में। सो गाइस, ZOMATO LTD में अगर देखा जाए तो थोड़े दिन बिल्कुल तेज़ी यहाँ पर रहने वाली है। तो कौन से लेवल तक यहाँ पर तेज़ी रह सकती है, और अगर आज मॉर्निंग से ही देखा जाए तो स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम आया है और देखा जाए तो मार्केट भी गैप अप ओपन हुआ था और उसके बाद कंटिन्यूसली उसमें एक फॉल हमें देखने को मिला है। बट कितना मार्केट गिर सकता है, बट अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पैंतीस हज़ार का मार्केट के पास सपोर्ट था, बैंक निफ्टी के पास भी। और वही अगर देखा जाए ZOMATO में गाइस, तो यहाँ पर कंपेयर किया जा रहा है पॉलिसी बाज़ार से। तो यहाँ पर ZOMATO के मुकाबले पॉलिसी बाज़ार यहाँ पर लोग ज़्यादा बेहतर मान रहे हैं पॉलिसी बाज़ार को। और ZOMATO को यहाँ पर दिग्गजों का भी कहना है कि ZOMATO यहाँ पर मिल रहा है टोमेटो का भाव। तो ऐसी बातें यहाँ पर चल रही है ZOMATO को लेकर। बट अगर वही अगर इसके पैटर्न को देखे जाए शॉर्ट टर्म बेसिस पे अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो पैटर्न्स थोड़े अच्छे हैं। तो चलते हैं ZOMATO के यहाँ पर चार्ट पे, ZOMATO के यहाँ पर देखेंगे कि क्या कुछ वॉल्यूम्स इसमें देखने को मिल रहा है। काफ़ी कुछ बातें होगी इस वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो गाइस, आ गए हैं ZOMATO के चार्ट पे और देखा जाएगा इस यहाँ पर क्या प्राइस चल रहा है ZOMATO का, तो बयासी रुपये चालीस पैसे पे स्टॉक कर रहा है ट्रेड। और वही अगर देखा जाए तो दो रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक में मॉर्निंग से अब तक बढ़त हमें देखने को मिल रही है। थ्री पॉइंट नाइनटीन परसेंट के हिसाब से स्टॉक में एक मोमेंटम आया है ऊपर की ओर। तो यहाँ पर हल्की सी तेज़ी तो किसी भी स्टॉक में देखने को मिल जाएंगी, बट हमें तब समझ में आता है जब बड़े टाइम फ्रेम पर हम उस स्टॉक को देख रहे हो, फिर हमें पता चलता है कि अरे तो रिटेस्ट कर रहा है। तो गाइस चलते हैं चार्ट के ऊपर, और वही अगर देखा जाए तो चार्ट की मैं बात करूँ तो बिल्कुल यहाँ पर गिरावट का सिनेरियो हमें देखने को मिल रहा है। बिल्कुल स्टॉक एक सौ पंद्रह के लेवल से मैंने पहले ही बात कर दिया था कि स्टॉक में बड़ा गिरावट आ सकता है और बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और वही अगर देखा जाए तो कुछ छोटे से पैटर्न्स मैंने पहले ही आपके साथ डिस्कस करे हुए हैं, तो उन पैटर्न्स के बेसिस पे हमारा पहला पैटर्न ए वाला था गाइस। तो यहाँ पर हमारा सिंपल सा लॉजिक था कि स्टॉक यहाँ पर साइडवेज मोमेंटम कर रहा है, कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है और वही सपोर्ट रेजिस्टेंस भी ये शो कर रहा है। तो हमें यहाँ पर एक लेवल मिल गई। इस लेवल को अगर मैं गाइस यहाँ पर एक वन आवर टाइम फ्रेम पर या फोर आवर टाइम फ्रेम पर देखूँ तो सही लगेगा, बट यहाँ पर मैं छोटे से टाइम फ्रेम पर देख रहा हूँ कि आपको पूरा समझ में आ जाए। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो साइडवेज मोमेंटम ZOMATO में रहा, फिर उसके बाद यहाँ पर नीचे की ओर एक ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला और ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में कंटिन्यू एक गिरावट हमें देखने को मिली, काफ़ी बड़ी गिरावट थी। और यहीं पे मैंने बोल दिया था कि यहाँ पर स्काई स्टॉक में गिरावट आएगी। फिर उसके बाद कंटिन्यू स्टॉक में गिरावट रही तीन दिनों तक स्टॉक गिरता रहा, फिर उसके बाद एक हल्का सा उछाला। मैंने तब भी बोला था कि गाइस ये जो बढ़त है इस बढ़त के चक्कर में मत पड़ना क्योंकि ये रिटेस्ट कर रहा है। फिर वही हुआ, स्टॉक ने रिटेस्ट किया, फिर स्टॉक आ गया सडन नीचे की ओर। और वही अगर देखा जाए तो ये अब साइडवेज चल रहा है, एक सिमेट्रिकल पैटर्न जैसा पैटर्न शो कर रहा था। और वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर आज इसने दे दिया है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद तो स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आ ही रहा है। तो यहाँ पे स्टॉक बढ़ सकता है कुछ दिनों तक, दो से चार या पाँच दिनों तक ये बढ़ सकता है। और कौन से लेवल से नीचे आएगा तो यहाँ पर लेवल आपको दिख जाएगा 89 का लेवल मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ। 89 के लेवल से यहाँ पर ये नीचे की ओर आ सकता है गाइस, या तो फिर 89 के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की रैली आ सकती है और एक सौ पंद्रह रुपये तक तो स्टॉक जाएगा ही जाएगा। तो एक सौ पंद्रह रुपये का लेवल मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पंद्रह नौ सौ एक सॉरी गाइस एक सौ पंद्रह के लेवल से ही ये बढ़ना स्टार्ट हुआ था। यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर जा रहा था, फिर वहीं से ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो गया और तो सीधा स्टॉक गिरता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये स्टॉक वहीं पे जाने की कोशिश करे अगर ये उननब्बे रुपये के लेवल को ब्रेक करता है तो। सो उननब्बे रुपये का लेवल तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है ही है, क्योंकि इन्हीं लेवल्स के आसपास से स्टॉक नीचे की ओर आया था तो वही ऊपर जाने की कोशिश भी इसकी रहेगी। बढ़ते हैं गाइस आगे और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए एक रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक बढ़ा है दो पॉइंट छत्तीस प्रतिशत के हिसाब से, और एक महीने में चौदह रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक में गिरावट है पंद्रह पॉइंट चौदह परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए छः महीने में उनसठ रुपये तक स्टॉक गिरा है चौवालीस परसेंट के हिसाब से। तो जो गिरावट स्टॉक में हमें देखने को मिली काफ़ी बुरी गिरावट है और काफ़ी लोगों को ले डूबा है गाइस यहाँ पर स्टॉक। और वही अगर देखे जाए मार्केट कैप की बात करूँ sixty two point ninety four thousand crore के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वन लाख के आसपास, वन लाख करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप था। एक लार्ज कैप स्टॉक की कैटेगरी में आने वाला शेयर सिक्सटी टू थाउजेंड के आसपास आके रुक गया। तो यहाँ पर एक मिड कैप स्टॉक हम इसे अब कह सकते हैं। और आज अगर देखा जाए तो इक्यासी रुपये पचास पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, बयासी रुपये पचहत्तर पैसे का हाई लगाया और लो लगाया इक्यासी रुपये बीस पैसे का। वहीं अगर देखा जाए बावन वीक का जो इसका हाई है एक सौ उनसत्तर रुपये का है और लो की अगर बात कर लूँ तो पचहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास का लो भी है। और वही अगर गाइस यहाँ पर कुछ अगर देखे जाए तो स्टॉक में गिरावट के कारण तो यहाँ पर पंद्रह फरवरी दो हज़ार बीस से बाईस से स्टॉक कंटिन्यू गिर रहा है। और यहाँ पर अगर देखा जाए जो इसका इशू प्राइस था उससे काफ़ी ज़्यादा ये एक ही दिन के अंदर गिर गया था। इसकी वजह से पिछले कुछ हफ्तों के दौरान बाज़ार में जो गिरावट आ रही थी, बाज़ार में गिरावट आ रही थी, उसके कारण भी इसमें गिरावट आई। और यहाँ पर आप देख सकते हो उसके बाद और यहाँ पर यूक्रेन और रशिया के मामले के कारण यहाँ पर जो चीज़ें चल रही है उसके कारण और गिरता चल गया। तो यहाँ पर गाइस अगर कहा जाए तो चारों तरफ से स्टॉक स्टॉक गिर ही रहा है।
तो यहाँ पर जो ऑनलाइन, जो यहाँ पर ऑनलाइन जो डिलीवरी करते हैं, जो कंपनियाँ ऑनलाइन डिलीवरीज करती है या फिर उनका पूरा बिजनेस ऑनलाइन पर है, तो वो स्टॉक सारे के सारे हमें गिरते हुए नज़र आ रहे थे। आप देख सकते हो, और नायका गिरा है, पेटीएम गिरा है और साथ ही ZOMATO भी यहाँ पर काफ़ी तगड़ा गिरता हमें नज़र आ रहा है। तो और गाइस वही कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो हाई वैल्यूएशन के कारण भी ये गिरावट हम इसे कह सकते हैं। बढ़ती महंगाई के कारण भी इसमें गिरावट है, तो जिसकी वजह से ZOMATO में गिरावट हमें देखने को मिली। और रेजिस्टेंस की बात करूँ तो इक्यासी रुपये का है जो आज ये ब्रेक कर चुका है। यहाँ पर तिरासी रुपये का है जो वो ब्रेक करेगा अभी थोड़े टाइम में। और देखा जाए तो चौरासी का भी एक रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। तो रेजिस्टेंस लेवल हमने देखे हैं। और वही अगर बात कर ले प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस में वन वीक का five point zero three percent यहाँ पर प्लस में है, वन मंथ का माइनस में है fifteen point zero nine percent तक, और थ्री मंथ्स का forty three point ten percent तक माइनस में, और ईयर एंड हाफ का thirty nine point ninety nine percent minus में दिखाई दे देगा। वही अगर देखा जाए एटी थ्री लाख के आसपास का आज ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। हो सकता है वॉल्यूम आज थ्री करोड़ के समथिंग भी चले जाए, क्योंकि यस्टरडे का दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और तिहत्तर लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। तो बिल्कुल यहाँ पर जो वॉल्यूम्स है वो भी तगड़े हैं और कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े तो अभी भी हंड्रेड परसेंट बाइंग के हैं, तो कहीं ना कहीं लोग पॉजिटिव है। और इसका जो फंडामेंटल अगर देखे जाए तो काफ़ी बुरे हैं गाइस, कहीं भी आपको यहाँ पर प्रॉफिट नहीं नज़र आएगा, बिल्कुल यहाँ पर माइनस में ही नज़र आने वाला है। सो अब बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, जिसमें एफ आई से, डी आई से, पब्लिक है, अदर्स भी है। अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर देख लेते हैं two point ninety six percent की है और इलेवन पॉइंट जीरो फोर परसेंट की होल्डिंग एफ I S की है और डी I S की है four point sixty five percent और पब्लिक होल्डिंग अगर देखें eighty one point thirty five percent की होल्डिंग पब्लिक की है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए ZOMATO में कहीं ना कहीं कुछ दिनों तक तेज़ी रह सकती है और टारगेट मैंने बताया एटी नाइन तक ये जा सकता है और उसे भी अगर ब्रेक करता है तो वन फिफ्टीन तक स्टॉक जाएगा ही जाएगा। सो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.